सनातन धर्म प्रतिनिधि सभा के उप प्रधान तथा ज्योतिष एवं लाल किताब के पितामह दैवज्ञ pandit veni madhav goswami की अस्थियां वैदिक विधि विधान के साथ सती घाट कनखल में वैदिक मंत्रों के मध्य गंगा में विसर्जित की गई। उनके बेटे पंडित रिवुकांत गोस्वामी ने अपने पिता की अस्थियां वैदिक मंत्रों के मध्य गंगा में प्रवाहित की। pandit veni madhav goswami सनातन धर्म प्रतिनिधि सभा के मंत्री रहे। डॉक्टर गोस्वामी गिरधारी लाल के पुत्र थे। pandit veni madhav goswami का अस्थि कलश दिल्ली से कनखल सती घाट उनके परिजन लेकर आए थे, जहां पर मिथिलेश सनातन धर्म इंटर कॉलेज की प्रबंध समिति के अध्यक्ष सुधीर कुमार गुप्ता, सदस्य सुनील दत्त पांडे, अरुण शर्मा, सुबोध बडोला, संदीप धस्माना, दिव्यांश गोस्वामी, ऋषभ गोस्वामी, नरेश भारद्वाज, ईश कुमार शर्मा, प्रमोद शर्मा, गोविंद, पंडित प्रवीण कौशिक आदि ने श्रद्धांजलि अर्पित की। तीर्थ पुरोहित पंडित चंदनलाल कांता प्रसाद, पंडित धनीराम ने अस्थि विसर्जन का कार्यक्रम वैदिक विधि विधान से संपन्न कराया। सनातन धर्म प्रतिनिधि सभा के उप प्रधान रहे pandit veni madhav goswami लाल किताब के विशेषज्ञ माने जाते थे। उन्होंने लाल किताब को जन जन तक पहुंचाया, उसको सरल भाषा में भक्तों को समझाकर उसका लाभ प्रदान किया। उनके निधन से सनातन धर्म परिवार और सनातन धर्म के अनुयायियों को अपूर्णीय क्षति हुई है। वहीं ललित सुमन, अध्यक्ष Delhi Pradesh All India Small and Medium Newspapers Federation, Delhi State News Head, National TV channel Sarvadharma Sangam ने भी pandit veni madhav goswami के निधन पर शोक व्यक्त करते हुए श्रद्धांजलि अर्पित की।